नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल, मैं हूँ मनीषा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको कुछ चित्र के बारे में बताएँगे, कुछ ऐसी प्रतिमाओं के बारे में बताएँगे कि आपको अपने घर में बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहिए। चाहे आप पूजा मंदिर में रख रहे हो या फिर आप कहीं भी लगा रहे हो, इन प्रतिमाओं को अपने घर में नहीं रखना चाहिए। ऐसा यदि आप करते हैं तो आपके घर में कलह कलेश बनता है, आपके घर में शुभता नहीं रहती है, धीरे-धीरे मानसिक तनाव होने लगता है। तो इन सभी चीजों से बचने के लिए आपको इन तस्वीरों को अपने घर में कदापि नहीं लगाना चाहिए। तो चलिए जानते हैं कि कौन-कौन सी तस्वीरें हैं जो कि अपने घर में नहीं रखना चाहिए, और साथ में हम आपको ये भी जानकारी देंगे कि भगवान श्री कृष्ण की कौन सी तस्वीर कहाँ लगानी चाहिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, कई लोगों ने पूछा था कि मैडम आपके वहाँ ठंड नहीं हो रही है। दोस्तों, ठंड सबके यहाँ हो रही है और बहुत कड़ाके की हो रही है। अभी भी ठंड है, जो कि मैं अक्सर बताती हूँ कि खिड़की खोल के हम वीडियो बनाते हैं तो हमारी खिड़कियाँ खुली हैं और <laughs> बहुत ठंड लग रही है। तो क्या करूँ, लाइट की प्रॉब्लम थोड़ी सी हो जाती है, इसकी वजह से खिड़कियाँ खोलनी पड़ती है, तो अच्छी रोशनी आती है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, पहले हम जानेंगे कि कौन सी प्रतिमा हमें घर में नहीं रखनी चाहिए। पहली प्रतिमा माता दुर्गा की है, जो कि राक्षस का वध कर रही हैं। महिषासुर मर्दिनी वो स्वरूप का नाम होता है। महिषासुर मर्दिनी की जो प्रतिमा होती है, जिसमें माँ जो है एक त्रिशूल से महिषासुर का वध कर रही हैं और माँ का विकराल रूप होता है और राक्षस जो उनका होता है वो भी उसका धड़ आधा कटा हुआ रहता है, उससे खून निकलता रहता है और जो उनका सिंग होता है वो दांत को फाड़ के उस राक्षस पर एक प्रकार से अटैक करता है। तो ऐसी प्रतिमा आपको अपने पूजा मंदिर में नहीं लगानी चाहिए और ना ही ऐसी प्रतिमा की पूजा करनी चाहिए। जो विकराल रूप वाली प्रतिमाएं होती हैं वो हमारे लिए शुभ नहीं मानी जाती हैं, तो ऐसी प्रतिमा आप अपने घर में बिल्कुल भी ना लगाएं। माँ का जो सौम्य रूप होता है, माता दुर्गा सिंह पे सवार रहती हैं और आशीर्वाद के मुद्रा में रहती हैं। इसी प्रकार की तस्वीर को आपको अपने पूजा मंदिर में स्थापित करना चाहिए और उसे समय-समय पर आपको जागृत करते रहना चाहिए। कहने का अर्थ है कि आप जैसे नवरात्रि में हम लोग पूजा करते हैं, वर्ष में दो नवरात्रि आती हैं, तो उसमें आप इस तरह की तस्वीर का इस्तेमाल करें। मैंने उस वीडियो में भी आपको बताया है। अब हम अगली तस्वीर के बारे में बात करेंगे। भगवान शिव का एक रूप होता है बटुकनाथ का, भैरवनाथ का है, जिसे बटुक भैरवनाथ के नाम से भी जाना जाता है। ऐसी तस्वीर को आपको अपने घर में नहीं लगाना चाहिए।
ऐसा भी करने से आपके घर में अशुभता आती है। भले ही वो भगवान शिव का ही रूप है, लेकिन भगवान शिव के परिवार के साथ में जो प्रतिमा होती है, जिसमें माँ पार्वती, भगवान गणेश और कार्तिक कार्तिकेय जी भी होते हैं, वो ऐसी तस्वीर ले लें या फिर सिर्फ़ फिर माता पार्वती और भगवान शिव की प्रतिमा हो, तो इस तरह की कोई भी प्रतिमा हो आप उसका पूजन करें, लेकिन बटुक भैरवनाथ की जो प्रतिमा होती है उसको अपने घर में नहीं लगाना चाहिए। या फिर एक शिव का रुद्र रूप होता है जिसमें तांडव करते रहते हैं और उसमें उनका विकराल रूप रहता है, बिखरे बाल रहते हैं और शिव तांडव स्त्रोत भी उसके ऊपर है, तो ऐसी प्रतिमा आप ना लें और ना ही नटराज की प्रतिमा आपको अपने घर में लगाना चाहिए। जैसे कि जो लोग नृत्य वगैरह करते हैं, डांस करते हैं, वो उन्हें जो है पुरस्कार के रूप में भी वो मिलता है, तो वो एक अलग चीज हो जाती है। वो नृत्य के रूप में भगवान शिव की पूजा करते हैं और क्योंकि सबसे पहले इस धरती पर नृत्य भगवान शिव ने ही किया था तांडव के रूप में, तो उस प्रतिमा से वहाँ से वो नटराज का रूप आया है और उसका जो नृत्य करते हैं वो जरूर पूजा करते हैं, तो वो एक अलग बात हो जाती है। लेकिन अपने घर में शिव का तांडव रूप का प्रतिमा आपको नहीं रखना चाहिए, ऐसा भी करना अशुभ होता है। तो आपको अपने घर में महाभारत युद्ध से जुड़ी कोई भी तस्वीर नहीं लगानी चाहिए, चाहे श्री कृष्ण उसमें आपको उपदेश दे रहे हैं ऐसी प्रतिमा हो, या फिर शंखनाद की जो प्रतिमा होती है महाभारत युद्ध से जुड़ी होती है, बहुत सारे लोग ड्राइंग रूम में ऐसा पिक्चर लगा लेते हैं, ऐसा भी आपको नहीं लगाना चाहिए। साथ में दोस्तों पूजा घर में आपको जो माँ लक्ष्मी की खड़ी वाली तस्वीर होती है, माँ लक्ष्मी कमल के पुष्प पर विराजमान होती हैं खड़े रूप में, तो ऐसी प्रतिमा भी आपको पूजा मंदिर में नहीं लगानी चाहिए।
आपको अपने घर में माता लक्ष्मी की बैठी हुई तस्वीर लगानी चाहिए और उन्हीं माता की पूजा करनी चाहिए। ये हमारे लिए बेहद शुभ होती हैं, क्योंकि माता लक्ष्मी चंचला होती हैं और वो एक जगह टिक कर नहीं रहती हैं, इसलिए आपको माँ लक्ष्मी के बैठे हुए स्वरूप का चयन करना चाहिए। दोस्तों, जो हमारे घर में तस्वीरें लगती हैं, हम उन तस्वीरों को दिन रात देखते हैं, इसलिए हमारे भाग्य और हमारे जीवन दोनों पर इनका गहरा असर पड़ता है। इसलिए वास्तुशास्त्र और अनेक सनातन धर्म में इन चित्रों के उपायों और उनके महत्वों का वर्णन हमें देखने और सुनने को मिलता है। तो इसलिए आप इन तस्वीरों के मुद्राओं पर एक बार गौर ज़रूर किया करें। दोस्तों, इसी क्रम में आपको अपने घर में किसी भी जंगली जानवर की तस्वीर नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि इससे हमारे घर में रहने वाले व्यक्तियों के मन में हिंसक भावना जागृत होती है। तो इसलिए आपको कभी भी अपने घर में किसी भी जंगली जानवर की फोटो नहीं लगानी चाहिए।
इसी क्रम में ताजमहल की भी तस्वीर आपको अपने घर में कभी भी नहीं लगानी चाहिए। दोस्तों, ताजमहल एक कब्र है, किसी के मृत्यु के स्मारक है, इसलिए मृत्यु का चिन्ह या निशानी आपको अपने घर में नहीं रखना चाहिए। ना ही इनकी तस्वीर और ना ही इनकी जो प्रतिमा बुद्ध के रूप में सजावटी रूप में मिलता है, उन्हें भी आपको अपने घर पे नहीं रखना चाहिए। ये हमारे लिए शुभ नहीं होता है। इसी क्रम में हम बात करेंगे दोस्तों अगले तस्वीर के बारे में, डूबते हुए जहाज़ के बारे में। बहुत ज़्यादा लोगों के मन में क्रेज होता है, जैसे कि टाइटेनिक का कुछ दृश्य है। बहुत सारे लोग शौकिया तौर पर इसे अपने ड्राइंग रूम में लगा लेते हैं, लेकिन दोस्तों ये भी बेहद अशुभ होती है, इसलिए डूबते हुए जहाज़ की तस्वीर आपको अपने घर में कभी भी नहीं लगाना चाहिए। आप अपने घर में जब भी तस्वीरें लगाएँ तो इन छोटी-छोटी बातों का ज़रूर ध्यान रखें। दोस्तों, हम अपने घर में शुभता के लिए ड्राइंग रूम में राम दरबार का चित्र लगा सकते हैं। आप चाहें तो पूजा मंदिर में रखकर सुबह शाम पूजन अर्चन कर सकते हैं, या फिर आप अपने घर के ड्राइंग रूम में बड़ी सी तस्वीर उत्तर दिशा में लगाकर दर्शन कर सकते हैं और अपने घर के ड्राइंग रूम में इसे लगाकर सजावट के रूप में भी रख सकते हैं। ये भी बेहद शुभ होती है। हमारे घर में रहने वालों सदस्यों के बीच में आपसी प्रेम बढ़ता है ऐसी तस्वीरों को लगाने से। वहीं पर हम बात करें दूसरे तस्वीर के बारे में तो दोस्तों भगवान श्री कृष्ण के जो गाय के साथ तस्वीर होती है, जिसमें भगवान श्री कृष्ण एक पैर को टिकाकर बांसुरी बजाते रहते हैं, ऐसी तस्वीर भी हमें अपने ड्राइंग रूम में लगानी चाहिए। ये भी बेहद शुभ मानी जाती है। तो दोस्तों इस तरह के चित्र लगाने से आपके घर में सौभाग्य की वृद्धि होती है, धन आने के मार्ग खुलते हैं और आपके घर में आपसी प्रेम बढ़ता है। तो इस तरह से आप अपने घर में जब भी चित्रों को लगाएँ तो इन छोटी-छोटी बातों का ज़रूर ध्यान रखें। आप चाहें तो अपने सगे संबंधियों को इन चित्रों को गिफ्ट के रूप में भी दे सकते हैं। ऐसा भी करना बेहद शुभ माना जाता है।
आइए जानते हैं कि कैसे हम 108 बत्तियाँ या फिर 1000 बत्तियाँ, सवा लाख बत्तियाँ बनाएँगे। तो बत्तियाँ बनाने के लिए ये मार्केट में इस तरह से थ्रेड आते हैं, आप इन्हें ले लें या फिर जो बड़े वाले थ्रेड होते हैं जो हम ज़्यादा क्वांटिटी में होते हैं वो भी ले सकते हैं। तो अभी ये बिल्कुल इजी से है, ये दो दो रुपए बंडल आपको मार्केट में मिल जाएँगे बहुत ही इजीली। आप इसे ले लें और चेक करने के लिए आप इसे थोड़ा सा तोड़ कर देख लें कि तुरंत टूट जाता है, क्योंकि कच्चे सूत का धागा बहुत ज्यादा मजबूत नहीं होता है। तो इस तरीके से ये डबल लेयर में होता है। ये हम चेक करके आपको दिखा दे रहे हैं कि ये डबल लेयर कैसे हम इसे चेक करेंगे। इस तरीके से आप देख लें। और अब आपको इसे अपनी उंगलियों पर, पहला वाला छोर आपको पकड़ लेना है और उंगलियों पर इस तरह से घुमाते जाएँगे तो ये डबल लेयर का है। तो आपने एक बार घुमाया तो एक साथ में आपकी चार लेयर की बत्ती तैयार हो गई है। ठीक है, अब आपको इस तरह से यदि सौ तार की बत्ती बनानी है तो आपको पच्चीस बारी करना होगा, तब आपकी सौ लेयर की तैयार हो जाएगी। इसी तरह 25-25 बार का अलग अलग करके आप रख सकते हैं या फिर आप 100-100 का कर सकते हैं, यानी कि 50 राउंड आप करेंगे तो 100 हो जाएगी। अगर 100 राउंड करेंगे तो 200 तार की बत्ती आपकी तैयार हो जाएगी। तो इस तरह से जितने भी आपको जलाने हैं अलग अलग प्रकार से इस तरह से राउंड करके आप रख लें। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे अलग अलग राउंड करके रखा हुआ है और ये हमारी चार चार लेयर की हैं। कहने का अर्थ है कि इसे हम जब बीट से कट कर देंगे तभी ये अलग होंगी, यानी कि 500 500 की ये हमारी बत्तियाँ रेडी हो चुकी हैं। अब हम इसे एक साथ कर लेंगे। सभी बत्तियों को एक साथ करके आपको तिल के तेल में या फिर शुद्ध घी में, यदि विष्णु भगवान के मंदिर में जलाना है तो आपको शुद्ध घी या फिर तिल के तेल का इस्तेमाल करना होता है। यदि आप किसी नदी सरोवर के साथ जला रहे हैं तब आप सरसों के तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके से लाखों और हजारों की संख्या में जब भी बत्तियाँ जलाई जाती हैं तो इस तरह से चुनाव करते हैं। अब जलाने के लिए एक अलग तरह का प्रोसीजर हमें फॉलो करना होता है, क्योंकि देखिए जब बड़ी मात्रा में हम जलाते हैं तो ज्यादा घी और तेल की आवश्यकता होती है, तो उसके लिए बड़े पात्र का चुनाव करना होता है। तो इस तरह से आप मिट्टी के बर्तन आते हैं मार्केट में, वो ले सकते हैं, या फिर विष्णु मंदिर में ज्यादा शुभता के लिए इस तरह से नारियल की जो गिरी होती है इसमें भी आप शुद्ध घी और तिल का तेल कोई कोई भी चीज डाल के भगवान विष्णु के समक्ष आप जला सकते हैं। बहुत ही पुण्यकारी होता है और आपकी कोई भी मनोकामना हो इस तरह से एकादशी या फिर आप पूर्णिमा तिथि पर या फिर और कोई भी पर्व हो, जैसा कि दीपावली है, धनतेरस है, या फिर माघ महीने में भी आप अंधेरे में प्रकाश का दान कर सकते हैं और इस तरह से बहुत ही शुभ होता है। अपने इष्ट के समक्ष भी आप कर सकते हैं। तो इस तरह से इसमें आप नारियल के गिरी में डाल के और दीपक प्रज्वलित करें। अभी हम आपको डेमो देने के लिए यहाँ पे सरसों के तेल का इस्तेमाल कर रहे हैं और ये हमारी 108 बत्तियों का
धागा है, मैंने एक बत्तियों में सभी मिक्स करके रखा हुआ है। इस तरीके से प्रज्वलित करें और ये काफ़ी देर तक जलती हैं और कभी भी आपको जलती हुई दीपक को बुझाना नहीं चाहिए, बहुत ही अशुभ कार्य होता है। कभी आप मंदिर में जाएँ तो किसी और के दिए मान लीजिए बुझ गए हैं और उसमें घी और तेल पर्याप्त मात्रा में है तो उसे आप प्रज्वलित कर लें, ये भी एक प्रकार का पुण्य का काम है। तो इस तरह से आप करें और जब तक उसमें घी या तेल होगा तब तक वो जलेगी, वो स्वयं ही स्वतः ही शांत हो जाएगी। और आपको आसपास का माहौल देख लेना है कि इधर उधर कोई नुकसान ना हो। बस इस छोटी सी बात का ध्यान रखते हुए आप कभी भी मनोकामना पूर्ति के लिए 108 बत्ती 1008 बत्ती या फिर सवा लाख बत्तियों का दीपदान कर सकते हैं, बहुत ही शुभ होता है। तो दोस्तों ये थी जानकारी कि हम सवा लाख दीपों की बत्तियाँ कैसे तैयार करें और कहाँ कहाँ पर जलाएँ। तो हमारी वीडियो यदि आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें न्यू वीडियोस के लिए। Thank you.